तो हेलो मेरे भैलो केसे आप लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे पर दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको लोग का बहुत बहुत स्वागत है आपको क्या पता है इंसान के बरबाद होने की क्या कारण होते हैं चलिए आज भगवत गीता में इस वीडियो में जान कारण, नींद, गुसा, डर, ठकान और काम टालने की आदत, पैसे, रंग और रूप का गुरूर मत करो, क्योंकि जो एहंकार करता है, वो वक्त की मार से जरूर तूटता है, दिन की शुरुवात में लगता है, कि जिन्दगी में पैसे बहुत जरूरी है, लेकिन दिन डलने प छोटा देख रहे हो, या तो आप उसे दूर से देख रहे हो, या फिर गुरूर से देख रहे हो, आखों में पानी रखो, होटों पे चिंगारी रखो, जिन्दा रहना है, तो तरकीबे बहुत सारी रखो, वक्त से लड़कर खुद की तकदीर बदल दो, परिशरम इतना कर कि हाथों की लकीर बदल दो, अगर परचाई कद से और बाते उकाद से बड़ी होने लगे, तो समझ लेना सुरज डूबने वाला है, याद रखना अगर बुरे लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते, तो बांसुरी बजाने वाला कभी महा भारत नहीं होने देता, अच्छे क कर्म करने के पश्चाद भी लोग आपकी बुराईया ही याद रखेंगे, इसलिए लोग क्या कहते हैं, इस पर ध्यान मत दो, आप केवल अपना कर्म करते रहो, दुनिया में इनसान को हर चीज मिल जाती है, बस अपनी कलती नहीं मिलती, पता है आज का इनसान परेशान क्य है, क्योंकि रिष्टे में जो गर्मी होनी चाहिए, वो हमारे दिमाग में है, दोलत होने से आदमी अपने आपको भूल जाता है, और दोलत ना होने से लोग उसको भूल जाते हैं, त्याग के बिना कुछ भी पाना संबहु नहीं, क्योंकि एक सांस लेने के लिए भी पहली सांस छोडनी पड़ती है, लोहा गरम बले ही हो जाए, पर हथोड़ा तो ठंडा रहकर ही काम कर सकता है, आज धूप में सुकून है, कल इसी धूप से जलन होगी, अपने नजरिये में सही रहो, दुनिया की मत सोचो, क्योंकि दुनिया की नजरू में तो आपकी सो अच्छा पर एक गलती भारी है, मुर्खों से बहस करना, गाल पर बेठे मच्छर को मारने जैसा है, मच्छर मरे या ना मरे, पर आपको स्वयम एक चांटा अवश्य लग जाएगा, लोग कहते हैं, तुमारी आस्तिन में सांप रहते हैं, मैंने कहा, मैं क्या करूँ, मेरा वजूद ह तलास जिन्दगी की थी, दूर तक निकल पड़े, जिन्दगी मिली नहीं, तजुर्बे बहुत मिले, जो लोग अंदर से मर जाते हैं, अक्सर वही दूसरों को जीना सिखाते हैं, अगर पाना है मन्जिल, तो अपना रहनुमा खुद बनो, वो अक्सर भटक जाते हैं, जि जीवन में सुख, आनंद मिले तो शुक्र करो, और ना मिले तो सब्र, जब वक्त इंसान को बदलना सिखाता है न, तो इंसान भी वक्त को बदलना सीखी जाता है, मत जियो उसके लिए, जो दुनिया के लिए खुबसूरत हो, जियो उसके लिए, जो तुमारी दुनिया आजाता, गलती करने के लिए कोई भी समय सही नहीं और गलती सुधारने के लिए कोई भी समय बुरा नहीं, वक्त, मौसम और लोग सब की एक सी फित्रत है, कौन कब कहां बदल जाए पता ही नहीं चलता, किसी के बुरे वक्त पर हसने की गलती मत करना, ये वक्त है जनाब, चह वक्त अच्छा हो या बुरा गुजर ही जाता है लेकिन बाते और लोग हमेशा याद रहते हैं वक्त का पासा कभी भी पलट सकता है इसलिए वही सितम कर जो तू भी सह सके अच्छा वक्त उसी का होता है जो किसी का बुरा नहीं सोचती समय इनसान को सफल नहीं बनाता बलकि समय का सही इस्तेमाल इनसान को सफल बनाता है वो जो थोड़ा सा भी किसी और का है वो मुझे जरा सा भी नहीं चाहिए ये वक्त भी कितना अजीब है पहले मिलता नहीं था अब गुजरता नहीं है बल से ज्यादा बुद्धी का उप्योग करो क्योंकि बल लड़ना सिखाएगा और बुद्धी जीतना बिना हक का जब लेने का मन हो वहां महाभारत की शुरुआत होती है और जब अपने हक का भी छोड़ने का मन हो वहां रामायन की शुरुआत होती है इतना ही जुको जितना वाजिब हो ज्यादा जुकोगे तो लोग तुमारी पीट को पाइदान बना कर तुमारे उपर से गुज़र जाएंगे किसी महापुरुस ने सच ही कहा था कि जब किताबे सड़क किनारे विकेगी और जूते काँच के शोरूम में तब समझना कि लोगों को ग्यान की नहीं जूते की जरूरत है मृत्यू से भी अधिक भयावय हो जाता है वो जीवन जब प्रेम में ही प्रेम की भीक मांगनी पड़ती है आजकल आवाजूं में तो हर किसी के ताकत होती है आप अपने विचारूं को भी थोड़ी सी ताकत दो जिन्दगी से यही सीखा है मैंने महनत करो रुकना नहीं आलाद कैसे भी हो किसी के सामने जुकना नहीं उचाई हांसिल करने के लिए बाज बने दोखे बाज नहीं तुमसे मिलकर ये तजुर्बा हुआ कि जुटे लोग भी लाजवाब होते हैं खाब, खाईशें और लोग कम ही हो तो बहतर हैं जब मन दुखी होता है तब जिन्दगी बोज जैसी लगने लगती है जितना प्रियास हम अच्छा दिखने के लिए करते हैं यदि उतना प्रियास अच्छा बनने के लिए करी तो हमारी जिन्दगी समर जाए जब आकल पर परदा पड़ता है तो सबसे पहले समझाने वाला ही बुरा लगता है लोगों की बाते कभी दिल पर नहीं लेनी चाहिए लोग अमरूद खरीदते समय पूछते हैं मीठे हैं ना बाद में नमक लगा कर खाते हैं अच्छा व्यवार उस कीमती चीज को भी दिला सकता है जिसे पेसु से ना खरीदा जा सकी समश्या उतनी शक्ति शाली नहीं जितना हम उन्हें मान लेते ही कभी सुना है क्या अंधेरे ने सुवह नहीं होने दी पेसा केवल खुश करने का सादन है पेसा होने से कोई खुश हो ऐसा जरूरी नहीं है महत व इंसान का नहीं उसके स्वभाव का होता है कोई एक पल में दिल जीत लेता है तो कोई जिन्दगी भर साथ रहे कर भी नहीं जीत पाता है हर बार इन्सान बुरा नहीं होता कभी गभी उसका वक्त बुरा होता है किसी को गलत समझने से पहले उसके हालात जानने की कुशिश करे जिन्दगी बहुत आसान हो जाती है जब परकने वाले नहीं समझने वाले मिल जाते है जब फुर्सत मिले तो मन की बात कह दीजिए बहुत खामोश रिष्टे ज्यादा दिनों तक जिन्दा नहीं रहते कुछ लोग आँखों से दर्द को बहा देते हैं और किसी की हसी में भी दर्द छुपा होता है ख्वाहिश तो ना थी किसी से दिल लगाने की मगर जब किस्मत में ही दर्द लिखा था तो महबत कैसे ना होती हाल पूँच लेने से कौन सा हाल ठीक हो जाता है बस तसली हो जाती है कि इस भीड भरी दुनिया में कोई अपना भी है मन और मकान को वक्त वक्त पर साफ करना बहुत जरूरी है क्योंकि मकान में बे मतलब सामान और मन में बे मतलब गलत फहमिया भर जाती है सब कुछ बदल जाता है उम्र बढ़ने के साथ पहले हम जिद किया करते थे अब समझोता करते हैं मिल जाता है दो पल का सुकून बंद आँखों की बंदगी में वरना थोड़ा-थोड़ा परेशान तो हर शक्ष हैं अपनी जिन्दगी में जो शुद्ध होता है वो शान्त होता है और जो एशुद्ध होता है उसे शुद्धता साबित करने के लिए शोर मचाना पड़ता है पांच सीडियां सबंदू की देखना, अच्छा लगना, चाहना और पाना ये चार बहुत सरल सीडियां हैं सबसे कठिन पांचवी सीडि है निभाना आज की हकीकत यही है कि आपने सुन लिया तो सुलज गए और सुना दिया तो आप उलज गए अपनी तुलना दूसरू से ना करें क्योंकि बगया के हर फूल की सुगंद एक जैसी नहीं होती थोड़ी फिकर थोड़ी कदर कभी कभी खेर खबर इन छोटी छोटी बातों का होता है बड़ा असर जरूरत के मुताबिक जिन्दगी जीओ साहब ख्वाईशे तो बादशाहों के भी अधूरी रह जाती है उम्र कोई भी हो जिन्दगी रोज कोई ना कोई सबक जरूर सीखाती है गम ये नहीं कि वक्त ने साथ नहीं दिया गम ये हैं कि जिसको वक्त दिया उसने साथ नहीं दिया भगवान से कभी निराश मत होना और संसार से कभी भी आशा मत रखना आओ किसी को परखने की जिद को छोड़ कर समझने की कोशिश करते हैं परिस्तिती बदलना जब मुम्किन ना हो तो मन की स्तिती बदल लीजिए सब कुछ अपने आप ही बदल जाएगा इनसानों की अब जरूरत नहीं यहां हर आदमी अपने मॉबैल से बाते करता है लोगों को उन्हें की भाशा में बात करने पर लोग अक्सर नाराज हो जाते हैं खुशियां तो सब के पास है बस एक की खुशी से दूसरा परेशान है थेसियत का कभी अभिमान ना करना उडान जमी से शुरू होकर जमी पे ही खतम होती है परेशानी इस बात की नहीं की रुपईया गिर गया है बलकि इस बात की है की रुपईयों के लिए इनसान दिन बदिन गिरता ही जा रहा है जूट से खड़ी की हुई दिवार को किस्मत मरम्मत का मौका नहीं देती बस किरा देती है जितने अच्छे बनोगे आपका पाला उतने ही बुरे लोगों से बढ़ेगा पहले जिन्दगी में थोड़ी टेंसन रहा करती थी अब टेंसन में थोड़ी सी जिन्दगी रह गई है जिन्दगी जोकर सी हो गई है जो आता है अपना मनोरंजन करता है और चला जाता है कल योग नहीं मेरे यार मतलबी यूग चल रहा है इंसान और पतंग हवा में उड़े तो समझ लेना कि वो जल्द ही कटने वाला है मिलावट का दोर है हां में हां मिला दिया करो सब बंद लंबे समय तक टिकेंगे खरीद पाउं खुशियां उदाश चहरों के लिए मेरे किरदार का मौल इतना कर दे खुदा इतनी बुरी भी ना थी जिन्दगी जनाब बस कुछ दिमाग वाले लोगों को दिल में जगे दे दी इस जमाने में वफा की तलाश मत करो वो दोर और था जब मकान कच्चे मगर इनसान सच्चे हुआ करते थी जिन्दगी को खुली किताब मत बनाईे क्योंकि लोगों को पढ़ने में कम पन्ने फाडने में ज्यादा मजा आता है लोग अधिक खुशी में नजर और अधिक दुख में नमक जरूर लगाते हैं इनसान की बड़ी अजीव फित्रत है मरे हुए पर रोता है और जिन्दे को रुलाता है लोग उपवा सिर्फ अन्नका करते हैं जबकि दिल में जहर, लोब, लालच, क्रोध, बुरे विचार ही गोलते हैं उधार दीजिए मगर सोच समझ कर क्योंकि अपने ही पेसे बिखारी की तरह मांगने पड़ते हैं लोग आपके पास तब नहीं आते जब आप दुखी हो बलकि वो तब आते हैं जब वो खुद दुखी होते हैं और दोस्तों यहां पर हमारा वीडियो जो है वो खतम होता है आई होप आप लोगों को अच्छा लगा है तो जरूर एक लाइक कर दे और हमारे साथ जोड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करके रखें तो चलिए मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में तक तक के लिए बाई बाई